यदि आप धीरे से मेज पर अपना हाथ मारते हैं तो मेज आपके हाथ पर प्रभाव डालती है। और यदि आप ज़ोर से अपने हाथ को मेज पर मारते हैं तो मेज से आपके हाथ पर प्रभाव अधिक होगा और आपको चोट लग सकती है। जब हम मेज पर हाथ मारते हैं तो हमें चोट क्यों लगती है? चूँकि हमारे हाथ को चोट लगती है, इसका तात्पर्य है कि मेज हमारे हाथों पर ज़रूर कुछ बल लगा रही होगी। लेकिन अगर हम मेज पर हाथ मार रहे हैं तो इसका मतलब है कि हम मेज पर बल लगा रहे हैं। तो फिर यह दूसरा बल कहाँ से आया? सर आइजैक न्यूटन ने इस अन्य बल को प्रतिक्रिया के रूप में परिभाषित किया है और पहले बल को जो हम टेबल पर लगाते हैं उसको नाम दिया है क्रिया। न्यूटन ने कहा कि बल हमेशा युगल रूप में मौजूद होते हैं और कोई भी बल जो एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर लगता है, उसके समान और विपरीत बल दूसरी वस्तु से पहली वस्तु पर कार्य करता है। इसलिए इस मामले में जब हम मेज को अपने हाथों से मारते हैं तो हम मेज पर एक बल लगाते हैं, जिसे हम क्रिया कहते हैं। और प्रतिक्रिया के रूप में मेज भी हमारे हाथों पर बल लगाती है। ज़ोर से मारने का मतलब अधिक क्रिया है, इसीलिए प्रतिक्रिया में मेज हमारे हाथों पर एक समान और विपरीत बल लगाती है और यही कारण है कि हमारे हाथों में चोट लगती है।